हाय गाइस, आज Sarita Kitchen Corner में बनने जा रहा है सत्तू। ये चने सत्तू की पराठे। चने सत्तू का लिट्टी भी बनता है गाइस, चने की सत्तू की पराठे भी बनते हैं। तो मैं आज ये तल के ना बना के मैं इसके पराठे बना रही हूँ। और किस किस ने खाया है चने की सत्तू के पराठे बताना गाइस, और किसको पसंद है। इसके लिए मैं ये लहसुन, प्या-, प्याज, लहसुन, अदरक, हरी मिर्च और ये नींबू और अजवाइन, नमक, ये सब डाल के मैं सत्तू में मिक्स करूँगी। उसके बाद मैं आटा में भर के पराठे बनाऊँगी। यार गाइस, सत्तू के पराठे इतने मस्त बनते हैं ना। अभी मैं प्याज को क्रश कर लूँ, फिर आपको दिखाती हूँ, है ना गाइस। ये देखिए हमारी प्याज तो हो गई। अब मैं हरी मिर्ची और लहसुन और अदरक है, ये मैं क्रश करूँगी इसमें, क्योंकि काटने में बहुत टाइम वेस्ट होता है गाइस, इसमें फटाफट क्रश हो जाएंगे। हाँ, अब देखिए मैं फटाफट इसमें क्रश करके आपको दिखाती हूँ गाइस। हाँ गाइस, देखिए अब हमने इसमें सत्तू में स्वादानुसार ये नमक डालूंगी। ये हमारा चने के सत्तू है, तो मैं इसमें स्वादानुसार नमक डालेंगे और फिर मैं ये क्रश करके अजवाइन डालूंगी गाइस, है ना। ये अजवाइन के बाद मैं ये जो लहसुन, अदरक और मिर्ची जो मैंने उसमें किया था, क्रश किया था, देखिए, और ये प्याज काटा था मैंने इतनी बारीक, उससे चक्कू से काटने से अच्छा है ना कि मैं उसमें मिक्स कर लूँ अच्छे से। ये हो गया। उसके बाद नमक तो मैंने ऑलरेडी डाल ही दिया है गाइस। अब ये हम इसमें अचार के तेल डालूंगे खटाई के लिए। नींबू तो मैं दो डालूंगी ही, प्लस ये सरसों के तेल डालने से ना गाइस बहुत ही यम्मी और टेस्टी बनता है। ये अचार का तेल आप ज़रूर अचार का तेल डालिएगा गाइस। हाँ गाइस, अब ये सब कुछ डाल के और ये मैं एक नींबू का रस है, मैं ये भी डालूंगी। और डालने के बाद अब मैं मिक्स करके आपको दिखाती हूँ पराठे बना के। हाँ गाइस, ये देखिए अब तो ये स्वाद इतनी अच्छी सत्तू बनके हमारी तैयार हो गई है। अब आप इसके साथ या तो पराठे भर के बनाइए, या लिट्टी बनाइए, या कंडे पे सेकिए, इसके साथ बैगन का भरता बनाइए, दही लीजिए और इंजॉय कीजिए। मानसून स्पेशल रेसिपी है गाइस। वर्षा के मौ-, बरसात के मौसम में ये रेसिपी इतनी अच्छी लगती है। गर्मा गर्म ये सत्तू के पराठे मिल जाए तो मज़ा ही आ जाएगा गाइस। अब मैं बना के बताती हूँ आपको। मैं इसको सील कर दूँगी, सील करके और फिर पराठे मैं बेल के आपको बता। हाँ गाइस, अब आप इसको हल्के हाथों से पराठे को आप बेल लीजिए, बेल के और कड़ाड़ी अच्छे सेक लीजिए गाइस। देखिए कितना बढ़िया बिला रहा है ये। आपको भर के बता देती हूँ एक और पीस। देखिए मैंने ये दो चम्मच रखा भर के सत्तू। और सत्तू डालने में कंजूसी मत करिएगा गाइस, नहीं तो स्वाद नहीं आएगा। सत्तू आप पूरा भर के, जैसे आलू के पराठे में पूरे आलू भरते हैं, वैसे ये पूरे के पूरे आप सत्तू भरना फिर पराठे बनाना। आप देखना कितना मज़ा आएगा ना ये खा के कि आप नाम लोगे हमारा।
अब हमारे तवा गर्म हो चुका है गाइस, तो मैं अब ये पराठे रख दूँगी अपनी और सेक के आपको दिखाती हूँ। हाँ गाइस, देखिए अब हमारे पराठे अच्छे से हो रहे हैं। तो आप घी में सेकना चाहे, ऑयल में सेकना चाहें, वो आपकी मर्ज़ी है। आप जिस चीज़ में आप सेकना चाहें आप सेक सकते हैं। घी में तो और भी अच्छा स्वाद आएगा, है ना। तो आप जहाँ जिस चीज़ में आप बनाना चाहें, सेकना चाहें, बटर, घी, तेल, जिसमें भी आप बनाना चाहें। देखिए कितनी बढ़िया बन रही है ना, फूली फूली। ये अच्छे से दबाएंगे ना गाइस तो फूलेंगे भी पराठे, बहुत ही यम्मी और बहुत ही टेस्टी बनते हैं। हाँ गाइस, अब ये मेरे पराठे सीख गए हैं। जो जो यूपी और बिहार से होंगे ना गाइस, उन्होंने ये पराठे ज़रूर खाए होंगे। एक और मैं बनाती हूँ, फिर आपको दिखाती हूँ प्लेटिंग करके कितने बढ़िया बने हैं ना हमारे सत्तू के पराठे। हाँ गाइस, देखिए हमारी आलू के सत्तू के पराठे कितने मस्त बन रहे हैं ना। ये जैसे दबाएंगे आप ये पराठे ऐसे फूल जाएगी। देखिए कितने मज़ेदार फूल रहे हैं ना पराठे। किस किस को खाना ये अपने यूपी बिहार वाले ने रोज़ बनाते होंगे, उनके घरों में ये ज़रूर बनता होगा भाई। खुश हो जाएंगे आज बरसात की रेसिपी देख के सब लोग। हाँ गाइस, अगर हमारे ये सत्तू के पराठे आपको पसंद आया हो तो Sarita Kitchen Corner को लाइक एंड subscribe करें।